वैसे तो ये पेपर रिंग इस बॉल से बड़े आराम से निकल जाती है, लेकिन जैसे ही हम इसे घुमाते हैं ये इस पे एकदम सेट हो जाती है और इसके साथ-साथ घूमने लगती है। इसे बनाने के लिए हमें ये छोटी सी motor, plastic ball, stiff straw, ये पेपर का रिंग, बैटरी होल्डर और इन बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमें इस मोटर में इस बॉल को जोड़ना है। इसके लिए मोटर के एंड में हम एक स्ट्रॉ को घुसा देंगे। स्ट्रॉ के जगह एक बॉल पेन के रिफिल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये स्ट्रॉ हमारे मोटर और बॉल का कनेक्टर है। अब प्लास्टिक बॉल के आर पार हम इस स्ट्रॉ को पास करेंगे। याद ये रखना है कि ये दोनों पॉइंट्स डायमेट्रिकली ऑपोजिट रहे। मतलब अगर एक पॉइंट इधर है तो दूसरा पॉइंट इसके ऑपोजिट यानी इधर रहेगा। अब बचे हुए स्ट्रॉ को काट देंगे। अब मोटर को बैटरी होल्डर से जोड़ देंगे और इसमें बैटरी डालते ही हमारा hula Hoop तैयार। रिंग को बैलेंस करते हुए हमें इसे एकदम हल्के हाथों से पकड़ना है। अगर ज़ोर से पकड़ेंगे तो ये बॉल के साथ नहीं घूम पाएगी। घूमते हुए इस मॉडल को अब हम आराम से उल्टा, सीधा, आड़ा, टेढ़ा कुछ भी कर सकते हैं और ये रिंग बिल्कुल नहीं गिरेगी। सिर्फ सर्कल ही नहीं, स्क्वायर रिंग भी इसमें आराम से बैलेंस हो जाती है। इस बॉल और रिंग को अगर हम अच्छे से डेकोरेट कर दे तो ये एकदम शनि ग्रह जैसा दिखता है। इस खिलौने का नाम इस hula Hoop से प्रेरित होके पड़ा है। कमर में इस रिंग को घुमा के बैलेंस किया जाता है। हम कमर से रिंग पर दो दिशाओं में फोर्स लगाते हैं। एक फोर्स ऊपर की तरफ जो ग्रेविटी को बैलेंस करता है और दूसरा वो जो इसे घुमाते रहता है। और ये फोर्स फ्रिक्शन यानी घर्षण से मिलता है। तो हमारे कपड़े का घर्षण इस हुप के घुमाव को धीमे भी करता है, पर इसी घर्षण के कारण ये हुप ग्रेविटी के विरुद्ध हवा में बैलेंस भी रहता है। इस खिलौने के केस में कमर का काम ये बॉल करती है। अलग-अलग रिंग, बॉल्स, कलर का इस्तेमाल करके आप अपना वर्जन बना सकते हैं। Thank you.